Hi students, welcome to GATE Academy. कैसे हैं आप लोग? इस लेक्चर में हम लोग लोड फ्लो एनालिसिस पढ़ने वाले हैं। लोगों को ये बहुत टफ लगता है, ये मोस्ट अवेटेड चैप्टर होता है पावर सिस्टम में से। तो देखेंगे हम लोग, बहुत इजी है ये बेसिकली अगर देखा जाए ना, अगर आपको बेसिक कॉन्सेप्ट आता है तो ये, ये जो टॉपिक रहेगा लोड फ्लो एनालिसिस, ये आपको इजीएस्ट लगेगा, है ना। तो बस कोशिश हमारी यही रहेगी कि इसको हम बहुत सिंपल करके आपको बताएँ, है ना। तो चलो स्टार्ट करते हैं हम लोग। तो सबसे पहली बात ये आती है कि लोड फ्लो एनालिसिस हम लोग पढ़ते क्यों हैं, है ना। तो जैसे देखो, अभी तक अगर पावर सिस्टम में देखे होंगे तो चार क्वांटिटी आप देखे होंगे, P, Q, magnitude of V और डेल, ये चार क्वांटिटी आप देखें, है ना। तो इन चार क्वांटिटी में क्या होता है, सारा एक दूसरे पे, मतलब दो क्वांटिटी एक दूसरे पे डिपेंडेंट होता है। कैसे? तो P आपको पता है कि, अ, डेल पे डिपेंड होता है, हायर एंगल से लोअर एंगल की तरफ फ्लो होता था in case of inductive connection. और Q आपको पता है कि V पे डिपेंड करता था, है कि नहीं, रिएक्टिव पावर वोल्टेज पे डिपेंड करता था, करेक्ट है। वोल्टेज को कंट्रोल करने के लिए हम लोग रिएक्टिव पावर इंजेक्शन करते थे, याद होगा शायद आपको, ठीक है। तो मतलब P और Q V और डेल पे डिपेंड कर रहा है, मतलब दो क्वांटिटी, रिमेनिंग दो क्वांटिटी पे डिपेंड कर रहा है, ठीक है। तो ऐसा होता है कि कहीं P और Q गिवन होगा और V और डेल हमको पता करना है, ठीक है। तो ये कैसे पता करेंगे, तो लोड फ्लो एनालिसिस में वो टेक्निक पढ़ते हैं जिससे हम लोग V और डेल पता कर सके, है ना। कहने का इसका एक प्रैक्टिकल एग्जांपल समझो आप, जैसे P Q, सपोज करो आपका घर का लोड है, ठीक है, लोड है P और Q होगा, आपके घर का डिमांड होगा कुछ एक्टिव पावर का, कुछ रिएक्टिव पावर का, ठीक है। तो उस गिवन एक्टिव और रिएक्टिव पावर को भेजने के लिए टर्मिनल पे कितना वोल्टेज और कितना एंगल होना चाहिए वो हम लोग कैलकुलेट करेंगे by using load flow techniques, correct है। ये तो हो गया। फिर उसके बाद ये है कि जो पावर सिस्टम होता है ना, पावर सिस्टम बहुत कॉम्प्लेक्स पावर सिस्टम होता है। ऐसा नहीं कि एक सोर्स रहा और एक लोड रहा, ऐसा नहीं होता है। बहुत सारा वोल्टेज सोर्स, बहुत सारा करंट, बहुत सारा लोड, ऐसा रहता है, ठीक है। तो क्योंकि ये कॉम्प्लेक्स नेटवर्क है तो आप एक से, जैसे आप देखो एक इस, इसमें हम बता दे रहे हैं, इसको यहां से आप समझने की कोशिश करना, पहले हम थोड़ा इंट्रोडक्शन दे रहे हैं इसका, ठीक है। तो अगर यहाँ पे देखें, सपोज करो वी एस एंगल डेल है, यहाँ पे सपोज करो वी आर एंगल, अ, जीरो है और ये सपोज करिए जे एक्स है। तो यहाँ जो पीई आता था वो क्या है, V S V R by X sine del, ये आता था, ठीक है। अब समझ रहे हैं मेरी बात। कहने का मतलब है अगर ये सिंगल लाइन है, एक लाइन है तो ये पावर आएगा, है ना। लेकिन अगर बहुत कॉम्प्लेक्स नेटवर्क है तो आप क्या एक एक लाइन के लिए निकालेंगे? आप ऐसे तो नहीं करेंगे, आपको इकट्ठे करना पड़ेगा, ठीक है। सिमुलेशन करते हैं बेसिकली, ठीक है। जैसे पूरा, जैसे आप सपोज करो जिस सिटी में होंगे उसमें बहुत सारा सब स्टेशन होगा, ठीक है, बहुत सारा लोड कनेक्टेड होगा, तो सारे को इकट्ठे आपको एनालिसिस करना है। तो कैसे करेंगे आप? तो आप ऐसे तो नहीं करेंगे एक एक लाइन को लेके, है ना। तो हम सारे को इकट्ठे एनालिसिस करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, हम लोग, अ, पावर सिस्टम मैट्रिसेस पढ़ते हैं, ठीक है। मैट्रिक्स का बेसिकली इन्वेंशन ही इसीलिए, इसी वजह से हुआ था कि बहुत सारे क्वांटिटी को, बहुत सारे सिस्टम को आप एक ही बार में एनालिसिस कर लो, करेक्ट है। तो लोड फ्लो पढ़ने का हम आपको, अ, रीजन बताएं सबसे पहले कि दो क्वांटिटी दिया रहेगा, रिमेनिंग टू क्वांटिटी हम लोग को पता करना है by using load flow techniques. तो वो क्या क्या होता है लोड फ्लो टेक्निक्स, जैसे गॉस सीडल मेथड हुआ, न्यूटन रैप्सन मेथड हुआ, फास्ट डीकपल्ड मेथड हुआ, वो भी न्यूटन रैप्सन का थोड़ा एक्सटेंडेड वर्जन है, आप ये समझ लो, ठीक है। तो ये सब मेथड से हम लोग देखेंगे। तो आप ये बोलोगे कि सर जैसे यहाँ पे इस, इसका एग्जाम, एग्जाम्पल लेते हैं, ये हमारे पास पी तो, पी तो गिवन है इस केस में, ठीक है, वी एस वी आर का भी मैग्नीट्यूड जनरली गिवन होता है, तो डेल तो हम लोग डायरेक्ट इसी इक्वेशन से निकाल सकते हैं ना, तो हमको लोड फ्लो टेक्निक पढ़ने की जरूरत क्यों पड़ी। तो आप इस केस में डेल ऐसे ही आप निकाल ले रहे हो, है ना। लेकिन अगर बहुत कॉम्प्लेक्स नेटवर्क रहे, अगर सपोज करो इस टाइप का रहे, सपोज करिए बस सिंपल सा नेटवर्क, एक छोटा सा कॉम्प्लेक्स नेटवर्क हम आपको दिखाते हैं, अगर इस टाइप का रहे, ठीक है, ये तीन, ये तीन बस है और ये सिस्टम है हमारे पास, तो अब यहाँ पे डेल वेल कैसे आप निकालोगे, ठीक है। अब यहाँ पे वोल्टेज सब कैसे निकालोगे, ये तो सिंपलेस्ट है, तीन बस नेटवर्क है, एक सौ बस होता है सिस्टम में, ठीक है, दो सौ बस, तीन सौ, एक हजार बस होता है सिस्टम में, उन सारे को अगर कैलकुलेट करना होगा डेल, तो क्या एक एक करके आप कैलकुलेट करेंगे, तो ऐसे नहीं करेंगे आप, है ना। तो आपको एक बहुत कॉम्प्लेक्स इक्वेशन बनेगा इसका, पी और क्यू का बहुत कॉम्प्लेक्स इक्वेशन बनेगा, जिसको हम लोग आइटरेटिव मेथड से सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो लोड फ्लो पढ़ने का ये रीजन है। तो आइटरेटिव मेथड सब देखने वाले हैं हम लोग। सबसे पहले हम जैसा कि आपको बताएं कि मैट्रिक्सेस, पावर सिस्टम मैट्रिसेस का यूज करते हैं, वाई बस हुआ, जेड बस हुआ, उन सब का यूज करते हैं। तो कैसे होगा, क्या होगा, अब चलो स्टार्ट करते हैं हम लोग वाई बस मैट्रिक्स, ठीक है। तो लोड फ्लो पे हम लोग आते हैं, आइटरेटिव मेथड हम आपको बताएंगे। पहले वाई बस मैट्रिक्स देख लो बहुत डिटेल में, ठीक है। तो इतना समझ में आ गया होगा आपको, ठीक है। तो हम लोगों को वाई बस में देखो, वाई बस एक्चुअली ऐसा होता है ना कि पावर सिस्टम का जो बस है, जो बस बार-बार हम बोल रहे हैं, तो अलग-अलग टाइप का होता है। जैसे, अ, जनरेटर बस है, लोड बस है, स्लैक बस है, इन सब के बारे में हम लोग को डिटेल में देखना है, ठीक है। लेकिन सबसे पहले हम लोगों को एडमिटेंस मैट्रिक्स देखना है, ठीक है। उसके बाद इंपिडेंस मैट्रिक्स भी हम लोग देखेंगे, है ना। जो जेड बस मैट्रिक्स होता है ना, fault analysis using Z bus, वो सब भी हम लोग को देखना है, ठीक है। तो सबसे पहले admittance matrix in detail, admittance matrix, admittance और वाई बस मैट्रिक्स इसको हम लोग बोलते देते हैं बहुत बार, वाई बस मैट्रिक्स, ठीक है। तो थोड़ा सा बेसिक हम आपको बता दें, वाई बस में जो यूज करेंगे, जो ट्रांसमिशन लाइन रहेगा, ट्रांसमिशन लाइन का दो मॉडल आप देखे हैं, एक टी नेटवर्क हो, टी मॉडल होता था, दूसरा पाई मॉडल होता था, ठीक है। तो वाई बस में जो यूज करेंगे हम लोग वो पाई मॉडल का यूज करेंगे। क्यों, वो देखो आप, ऐसे है जैसे देखो ये है टी मॉडल, याद होगा आप लोगों को, ये है टी मॉडल, करेक्ट है, क्योंकि टी जैसा दिख रहा है ना। और दूसरा एक होता है पाई मॉडल। पाई मॉडल कैसा है? ये है पाई मॉडल, ये है पाई मॉडल, एक टी मॉडल एक पाई मॉडल। अगर नंबर ऑफ नोड्स आप देखोगे तो नंबर ऑफ नोड्स देखो, यहाँ पे वन है, यहाँ पे टू है, यहाँ पे थ्री है। यहाँ पे नंबर ऑफ नोड्स देखेंगे तो वन है, जो ये है सेम वोल्टेज पे है ना, तो ये एक नोड और फिर ये दूसरा नोड, तो इसमें तो दो ही नोड है, है कि नहीं? तो नंबर ऑफ इक्वेशन जो लगेगा इसको सॉल्व करने में वो तो कम लगेगा इसमें नंबर ऑफ इक्वेशन, करेक्ट है। तो इसीलिए जो ट्रांसमिशन लाइन का मॉडल होगा वो पाई मॉडल होगा in case of Y bus matrix, in case of load flow analysis, ठीक है। याद करिएगा ये चीज, याद रखना ये चीज, पाई, पाई नेटवर्क चाहिए है ना, ट्रांसमिशन लाइन का पाई मॉडलिंग चाहिए हम लोगों को लोड फ्लो एनालिसिस में, करेक्ट है। तो इस चीज को याद रखिएगा, हम हटा दे रहे हैं इसको। तो हमारे पास ये सपोज करो हमारे पास एक कॉम्प्लेक्स नेटवर्क है, कॉम्प्लेक्स नेटवर्क है कुछ इस टाइप का, ठीक है। सपोज करिए ये है इस टाइप का, और ये क्योंकि पाई है तो सपोज करो यहां पे एक कनेक्टेड पाई कनेक्शन है, है कि नहीं। फिर दूसरा बस, ये first bus, this is second bus और ये थर्ड बस है ना। हम लोग तीन ही लेके चलते हैं, यहां से आपको सारा कुछ समझ में आ जाएगा। यहां से तीन ही लेके चलते हैं हम लोग, ठीक है, ऐसा है करके ये थर्ड बस है। तो यहां पे भी पाई मॉडल में कन्वर्ट करेंगे हम लोग, पाई मॉडल में ही रहना चाहिए, यहां पे ही रहना चाहिए, यहां पे भी रहेगा। पाई मॉडल यही तो होता है ना, इसी टाइप का तो होगा ना जैसा अभी हम बताएं, ठीक है। दोनों एंड पे आधा आधा एडमिटेंस, ठीक है। तो अब इसको आप Y one two, Y one two by two कर सकते हैं, ये भी कितना है Y one two by two कर सकते हैं, वन टू, और ये सपोज करो थर्ड है, ठीक है। सिमिलरली यहां पे देखो इसको हम लोग क्या कर सकते हैं, Y one three by two और ये भी Y one three by two हम लोग कर सकते हैं, ठीक है, आधा आधा एडमिटेंस दोनों तरफ, ठीक है। उसके बाद Y two three by two, similarly Y two three by two, ये हम नहीं भी कर सकते थे, आप लोग घबराना मत, ये हम नहीं भी कर सकते थे, कोई फर्क नहीं पड़ता। बहुत जनरली बुक में देखोगे तो कैसा रहता है वो भी हम आपको अभी बताएंगे, ठीक है। फिर उसके बाद, उसके बाद यहाँ पे देखिए ये जनरेटर इधर से होगा तो कुछ करंट भेज रहा होगा इधर, तो सपोज करो ये I one current है, सपोज करिए ये इधर से क्या भेज रहा है, आई टू करंट भेज रहा है, और ये सपोज करो ये इतना इधर कितना भेज रहा है, वो I three current भेज रहा है, करेक्ट है, इतना समझ रहे हैं। और फिर उसके बाद हम लोग इसको भी तो ग्राउंडेड करते हैं ना, सपोज करो जनरेटर भी ग्राउंडेड है तो ये भी ग्राउंडेड है, तो सपोज करिए इसको, अ, वाई वन वन डैश है, है ना। सिमिलरली यहाँ पे ग्राउंडिंग कर रहे हैं हम लोग तो ये क्या है, वाई टू टू डैश है, ठीक है। सिमिलरली यहाँ पे हम लोग ग्राउंडिंग करेंगे तो ये क्या है इस बस को, तो ये कितना रहेगा, वाई थ्री थ्री डैश है, है ना। तो ऐसा सिस्टम है हमारे पास, ठीक है, ये है।
तो देखो यहाँ का वोल्टेज आप सपोज करिए थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स आपको लग रहा होगा, लेकिन क्या करें हम, करना पड़ेगा ना। ये V1 है, ये सपोज करो यहाँ का वोल्टेज V2 है और ये सपोज करो यहाँ का वोल्टेज V3। Otherwise ये इतना आसान है ना वाई बस, आप चाहोगे कि गेट में क्वेश्चन आ जाए वाई बस का, करेक्ट है। अब देखो आप, अब देखिए यहाँ पे आप, आपको इसको थोड़ा सिंपल अगर हम लोग करना चाहें तो कैसे करें। देखो आप यहाँ पे आ, ये इस पॉइंट पे वोल्टेज V1 है, अब ये Y one two by two, Y one three by two और Y one one dash parallel में आपको दिख रहा है ना, पैरेलल में सेम ही वोल्टेज से तो कनेक्टेड है ये दोनों, ये मतलब ये तीनों सेम ही वोल्टेज से कनेक्टेड है। तो आप अगर देखेंगे बुक में तो डायरेक्ट लिखा रहता है, तो क्या लिखा रहता है डायरेक्ट, तो इसी को कैसे लिखते हैं, इसी चीज को, जैसे देखो ये हुआ, ये हुआ और ये, ये तीनों पैरेलल में आपको दिख रहा है, करेक्ट है। तो ये तीनों पैरेलल में, और यहां से यहां तक का वोल्टेज आप सेम ही लीजिएगा, ऐसा मत करना कि यहां ड्रॉप हो गया वोल्टेज का, नहीं, ये सेम ही वोल्टेज है, ठीक है। ये मेन ट्रांसमिशन लाइन है, ये मेन ट्रांसमिशन लाइन है, यहां पे ड्रॉप होगा, करेक्ट है। तो अब यहां पे देखेंगे, अब आप यहां पे अगर देखें तो क्योंकि ये तीनों पैरेलल में है तो आप इसको इकट्ठे ऐसा लिख सकते हैं। इसी को आप, चलो इसी को हम करते हैं, इसी डायग्राम में हम बता दे रहे हैं आपको, ठीक है। ये क्योंकि पैरेलल में है तो आप एक काम करिए, आप इसको कैसे लिखेंगे, एक मिनट रुक जाओ, बता रहे हैं ये सब पैरेलल में, याद रखना ये सब चीज, बस एक मिनट आप लोग वेट करिए, तब तक आप डायग्राम बनाते जाओ, ठीक है। इन सबको हटा दिए, सब पैरेलल में है, ये सब पैरेलल है, मतलब क्या क्या है बता रहे हैं हम आपको, ठीक है। ये we three है, देखो यहां पे तो तीनों पैरेलल में था तो इसको वाई वन वन डैश है ना, तो आप इसको क्या कर लीजिए, वाई वन वन डैश है तो आप इसको क्या कर लेंगे, वाई वन वन ले लो। वाई वन वन क्या रहेगा, तीनों का पैरेलल। वाई वन वन यहाँ पे क्या रहना चाहिए, वाई वन वन अगर देखें हम लोग तो वाई वन वन कितना रहेगा, वाई वन वन डैश था plus Y one two by two plus Y one three by two ऐसे था, है कि नहीं। वाई वन वन डैश, अब यहाँ पे वाई वन वन इक्विवेलेंट आ गया, सेम है ना। सिमिलरली यहाँ पे वाई टू टू, सिमिलरली यहाँ पे वाई टू टू और सिमिलरली यहाँ पे वाई थ्री थ्री, ऐसा आ गया है ना। बस सिंपल हो गया, अब कोई दिक्कत नहीं है। अब उसके बाद देखिए इस पे ये थोड़ा याद रखना, ये जो तरीका हम बताएं आपको, ये पैरेलल में रहेगा तो इक्विवेलेंट ही कर लिए। इसको हम लोग बोलते हैं shunt admittance. Y one one is shunt admittance, Y two two is shunt admittance at bus two, Y three three is shunt admittance at bus three, correct है। अब उसके बाद अगर आप देखें, इसको हम मिटा रहे हैं, इसको हम यहां से मिटा रहे हैं, तो अब देखें यहां पे आप सपोज करो ये एडमिटेंस है Y one two, this admittance is Y one two, this admittance is Y one three and this admittance is Y two three, this admittance is Y two three, correct है। अब अगर आप केवीएल लगाएं, बस हो गया, कोई टेंशन नहीं, बस खत्म हो गया, बस सिंपल सा चीज है। अब अगर आप केवीएल लगाएं तो केवीएल लगाएंगे तो क्या होगा, अगर देखिए हम लोग I one equal to क्या होना चाहिए, I one is equal to अगर हम लोग देखें तो I one equal to क्या है, अ, तीन तरफ करंट जाएगा, केवीएल लगाना मतलब केसीएल लगाना हम लोगों को, तो I one इधर से करंट आया तो फिर कुछ इधर जाएगा, कुछ इधर आएगा, कुछ इसमें आएगा, तीन तरफ डिस्ट्रीब्यूट होगा। तो मतलब आप इसको कैसे लिखेंगे, V one minus V two into Y one two, है ना, V one minus V two into Y one two, potential difference into admittance is current, correct है, plus V one minus V three into Y one three, V one minus V three into Y one three plus, uh, V one into Y one one, V one into Y one one, V one into Y one one, V one minus zero into Y one one, है ना। तो कहने का मतलब आप इसको अगर सॉल्व करें तो I one equal to क्या रहना चाहिए यहाँ पे, तो I one equal to रहेगा वी वन को कॉमन लो तो Y one one plus Y one two plus Y one three, है ना। Similarly minus V two into Y one two minus V three into V three into Y one three minus V three into Y one three, correct है। ये समझ गए, I one आ गया। सिमिलरली I to भी हम लोग कर सकते हैं, आई टू भी कर सकते हैं हम लोग। तो आई टू क्या करेंगे, आई टू कैसे आएगा, आई टू अगर आप देखेंगे तो इसमें क्या करेंगे, I two is equal to हम बोल दे रहे हैं, ठीक है, हम यहाँ पे डायरेक्ट ही लिखेंगे, आई टू इक्वल टू क्या होगा, V two minus V one into Y one two plus V two minus V three into Y two three plus V two into Y two two, correct है। तो आप इसको डायरेक्ट ही अगर हम लोग अरेंज करके लिखें तो ये आ जाएगा minus, minus Y one two into, uh, V one plus V two Y two one plus Y two two plus Y three three, sorry ये नहीं आएगा, Y two one plus Y two two plus Y two three minus V three into Y one three, V two into Y, एक सेकेंड, we to है ना, तो V three into Y two three, correct है, ये ऐसे ही रहेगा, ठीक है। तो ये अरेंज कर लेंगे आई टू को तो ये ऐसा ही आ जाएगा, ठीक है। आई टू कैसे निकालेंगे आप देख चुके हैं, हम आपको बता चुके हैं अभी ये। सिमिलरली अगर I three हम लोग देखें तो I three अगर हम लोग देखें तो I three भी सेम ही आ जाएगा, के सी एल I three क्या हो जाएगा, V three minus V one into Y one three plus, uh, V three into Y three three plus V three minus V two into Y two three, और उसी को अगर अरेंज करते हैं हम लोग तो ये कितना रहेगा, minus Y three one V one minus Y three two V two plus V three Y three one plus Y three two plus Y three three, है ना। उम्मीद है कि आपको क्लियर है ये, है ना। तो I two, I three, I one, I two, I three आ गया, है ना, I one, I two, I three आ गया, है ना। तो अब अगर हम लोग इसको इकट्ठे देखो, ये मैट्रिक्स का जैसा कि हम बता चुके हैं इन्वेंशन ही इसलिए हुआ था कि सारे चीज को इकट्ठे आप एनालिसिस कर लो। तो अगर आप I one, I two, I three को एक तरह रखो, वोल्टेज को दूसरी तरफ रखो तो बीच में क्या आ जाएगा, एडमिटेंस। कैसे, वो देखो इधर, ठीक है, वो आप इधर देखिए। अगर आप यहां पे देखेंगे, हम यहां पे लिख रहे हैं, यहां पे लिख रहे हैं हम, तो इसको कैसे लिखेंगे हम लोग, इसको कैसे लिखेंगे हम लोग, तो I one, I two, I three, I one, I two, I three is Y one one plus Y one two plus Y one three minus Y one two minus Y one three, है ना। Similarly minus Y one two, फिर उसके बाद Y two one plus Y two two plus Y two three और ये minus Y two three, correct है। फिर उसके बाद minus Y three one minus Y three two, फिर Y three one plus Y three two plus Y three three, correct है। और फिर ये इधर कितना रहेगा, V one V two V three, ये ऐसा ही रहेगा, है ना, यहाँ पे ऐसा ही रहेगा I one I two I three. ये ये मैट्रिक्स इसको हम लिखे हैं ऐसे यहाँ पे, तो आप ये कर भी सकते हैं Y one one plus Y one two plus Y one three into V one minus Y one two into V two minus Y one three into V three, तो ये I one आ जाएगा, ठीक है। Similarly I two equal to minus Y one two into V one, तो minus Y one two into V one, matrix multiplication कर सकते हैं ना आप। तो मतलब आप यहाँ पे देखिए सिंपल सा चीज है, कुछ नहीं है यहाँ पे बहुत। अब इसी चीज को हमको नोटिस करना है, इसी चीज को हमको यहीं से ऑब्जर्वेशन करेंगे और उसी को रूल बना देंगे हम लोग, है ना, किसी भी वाई बस के लिए कैसे होगा। यहाँ पे देखिए आप, ये क्या है, अगर हम लोग इसको आई बस लिखें टोटल, और यहां पे क्या है वी बस, ठीक है, तो इसका मतलब ऑब्वियसली यहां पे ये कितना रहेगा, वाई बस, ठीक है। तो वाई बस मैट्रिक्स आप यहां पे ये तो देख चुके हैं, वाई बस मैट्रिक्स यहां पे क्या आया था, है ना। तो अब इसी से ऑब्जर्वेशन करते हैं हम लोग कुछ कुछ और इसी को हम लोग रूल बना देंगे, ठीक है। तो उम्मीद है कि आपको इतना तक समझ में आ गया होगा। थोड़ा सा आप कॉपी पे करेंगे ना तो और अच्छे से समझ में आएगा आपको, है ना। हम लोग अभी ट्रांसफार्मर सबका भी केस देखेंगे, बहुत डिटेल में देखना हम लोग को वाई बस को, है ना, जिससे कि क्वेश्चन ना छूटे। तो इतना समझ में आ गया है ना। तो इसको हम जरा सा जो है ना, इसको जरा सा कॉपी करके हम इसको मिटा ही दे रहे हैं, फिर आगे हम लोग पढ़ेंगे, करेक्ट है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे इन सबको मिटाने दो, फिर यहां से रूल हम यहां पे बना रहे हैं, ठीक है। एक सेकेंड होल्ड। देखो तो वाई बस जो आया यहाँ पे, वाई बस जो आया यहाँ पे, वाई बस यहाँ पे क्या आया, कहाँ गया, चलो कोई नहीं, हम फिर से लिख रहे हैं, कॉपी किया लेकिन हो ही नहीं रहा, पेस्ट ही नहीं हो रहा, ठीक है। तो देखो वाई बस यहाँ पे क्या आया हमारे पास, ये तो क्लियर होगा फिगर, ठीक है। तो वाई बस हमारे पास आया है, वाई बस हमारे पास आया है Y one one plus Y one two plus Y one three minus Y one two minus Y one three, ये आया minus Y one two Y two one plus Y two two plus Y two three minus Y two three, ठीक है। फिर उसके बाद माइनस वाई टू थ्री या थ्री टू भी होगा तो Y two three is equal to Y three two, ठीक है। सॉरी ये ऐसा था, minus one three minus Y two three और ये Y three one plus Y three two plus Y three three, ये आया हमारे पास, है ना। वाई बस हमारे पास ये आया था। तो अब यहां पे देखो ऑब्जर्वेशन क्या क्या होना चाहिए, यहां से रूल बन जाएगा, अच्छे से समझना आप लोग, है ना। सबसे पहला ऑब्जर्वेशन यहां पे ये क्या है, सबसे पहला चीज अगर आप नोटिस करेंगे तो आपको क्या दिख रहा है, तीन बस सिस्टम है, तीन बस वन टू थ्री बस सिस्टम है, थ्री बस सिस्टम है तो साइज ऑफ वाई बस कितना है, थ्री इंटू थ्री है, थ्री रो है, थ्री कॉलम है, है कि नहीं। तो एन बस के लिए जो है ना, एन बस के लिए वाई बस कितना होना चाहिए, वाई बस कितना हो जाएगा, एन इंटू एन, पहला चीज, ठीक है। दूसरा चीज, दूसरा अगर आप ऑब्जर्व करो, दूसरा अगर ऑब्जर्व करो वाई बस को, तो देखो डायगोनल ये है, डायगोनल के अक्रॉस अगर देखो तो Y one minus Y one two minus Y one two minus Y one three minus Y one three minus Y two three minus Y two three, तो डायगोनल के अक्रॉस सिमेट्रिक है ये, है कि नहीं। तो दूसरा प्रॉपर्टी वाई बस का क्या होगा, सिमेट्रिक। दूसरा प्रॉपर्टी क्या होगा, सिमेट्रिक। तीसरा प्रॉपर्टी अगर आप देखेंगे, तीसरा से इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है, ये चीज आप नोटिस करना, तीसरे से इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है, है ना। तीसरे में अगर देखेंगे तो टोटल समेशन अगर आप देखें, अगर सपोज करो फर्स्ट रो, फर्स्ट रो के टोटल समेशन सारे एलिमेंट को ऐड करो आप, है ना। फर्स्ट रो के सारे एलिमेंट को अगर आप ऐड करें तो फर्स्ट रो के सारे एलिमेंट को ऐड करने पे कितना रहेगा, Y one one plus Y one two plus Y one three minus Y one two minus Y one three, ये दोनों कैंसिल होके वाई वन वन ही बचा। वाई वन वन क्या है, शंट एलिमेंट एट बस वन, है ना। सिमिलरली सेकेंड रो के सारे एलिमेंट को अगर आप ऐड करो तो सेकेंड रो के सारे एलिमेंट को ऐड करोगे तो क्या रहेगा यहाँ पे, माइनस वाई वन टू, तो माइनस वाई वन टू और Y two one, one two is equal to two one, admittance दोनों साइड सेम होता है ना, बाय डायरेक्शनल होता है ना ये, तो एडमिटेंस आप वन से टू के तरफ देखो या टू से वन की तरफ देखो सेम ही रहेगा, है ना। तो वाई वन टू मतलब minus Y one two Y two one cancel, minus Y two three Y two three cancel, तो ये कितना बचेगा, सेकेंड रो के सारे एलिमेंट को ऐड करें तो ये कितना बचेगा, वाई टू टू ही बचेगा। सेकेंड रो के सारे एलिमेंट को ऐड करें तो वाई टू टू ही बचेगा, और वाई टू टू क्या है, शंट एडमिटेंस एट बस टू, है कि नहीं। सिमिलरली थर्ड रो के सारे एलिमेंट को आप ऐड करोगे तो कितना रहेगा, माइनस वाई वन थ्री तो Y three one cancel, minus Y two three तो वाई थ्री टू कैंसिल, तो वाई थ्री थ्री बचा। वाई थ्री थ्री क्या है, शंट एडमिटेंस एट बस थ्री है, Shunt admittance at bus 3 है, करेक्ट है। मतलब आप ये बोल सकते हो summation of all the elements of ith row gives value of shunt admittance connected at the, at that bus, correct है। सेकेंड रो के सारे एलिमेंट को ऐड किए तो सेकेंड रो पे जितना शंट एडमिटेंस है वाई टू टू वो आ गया है ना, तो वो इस चीज को हम लोग को लिखना है। थर्ड पॉइंट हम लोग क्या लिखेंगे, summation of, summation of all the element, summation of all the elements, all the elements of ith bus, summation of all the element of ith row, sorry, summation of all the elements of ith row gives the value of, value of shunt admittance, shunt admittance, shunt admittance at that bus, at that bus, correct है। Value of shunt admittance at that, that bus. याद रखना ये बहुत इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया। अगर आप जेड बस अगर बनाओ कहीं पे, है ना, और आपको ये पता नहीं चला है कि ये सही है या गलत है, तो आप इसका यूज कर सकते हो, ठीक है, इस, इस चीज का यूज कर सकते हो। तो अगर फोर्थ रो के सारे एलिमेंट को ऐड करोगे आप, है ना, फोर्थ रो के सारे एलिमेंट को ऐड कर दोगे तो वो फिर फोर्थ रो पे जो शंट एडमिटेंस होगा ना, ऐसा करके फोर्थ बस पे जो शंट एडमिटेंस होगा ना, वो आ जाएगा हमारे पास, ठीक है। जब भी क्वेश्चन रहेगा तो क्वेश्चन में आप ये नोटिस करना कि ये जो दिया हुआ वाई वन टू ये एडमिटेंस है या एलि-, मतलब जो इम-, ये बीच में दिया, जैसे जे जीरो पॉइंट टू दे दे, तो आपको ये पता होना चाहिए कि इंपिडेंस है या एडमिटेंस है, करेक्ट है। अगर इंपिडेंस में है तो एडमिटेंस में आप लोग कन्वर्ट कर लीजिएगा वन बाय इंपिडेंस करके, ठीक है। तो अगर इंडक्टेंस है तो जे ओमेगा एल होता है इंपिडेंस में, तो वन बाय इंपिडेंस करेंगे तो एडमिटेंस होगा। तो इंडक्टेंस के केस में माइनस जे के साथ अगर रहेगा ना तो इसका मतलब वो एडमिटेंस है। इंडक्टेंस में अगर माइनस जे के साथ रहेगा तो एडमिटेंस है, कैपेसिटेंस में प्लस जे के साथ अगर कोई वैल्यू रहेगा तो इसका मतलब वो एडमिटेंस है। नोट करना कॉपी पे, देखना आप करके, ठीक है। तो ये समझ में आ गया, थर्ड पॉइंट तक समझ में आ गया। Summation of all the element of ith row gives value of shunt admittance at that bus, correct है। तीन पॉइंट हो गया। फोर्थ पॉइंट हम लोग देखते हैं, ठीक है। तीन पॉइंट आप लोग को याद हो गया, क्या क्या, एन इंटू एन होना चाहिए एन बस सिस्टम के लिए, फिर उसके बाद, अ, देखना पड़ रहा है हमको सिमेट्रिक होना चाहिए, और, अ, थर्ड क्या होना चाहिए कि summation of all the elements of ith row gives value of shunt admittance at ith bus, correct है। तीन पॉइंट क्लियर, तो इन तीन पॉइंट को हटाते हैं हम यहाँ पे, तीन पॉइंट क्लियर। एक सेकंड, ये तो ये भी हट जाएगा, एक मिनट रुक जाइए आप लोग, एक मिनट आप लोग को रुकना ही पड़ेगा।
देखिए अब ये दो, दो मतलब तीन पॉइंट हमारे पास हो गया। फोर्थ पॉइंट क्या होगा, फोर्थ पॉइंट क्या होगा, फोर्थ पॉइंट क्या होगा, फोर्थ पॉइंट भी बड़ा इंटरेस्टिंग पॉइंट होगा, ठीक है। देखो आप, अच्छा एक काम करो, इसी को, इसी को ये थोड़ा लंबा चौड़ा लग रहा है ना, इसी को आप ऐसे लिख लो, इसी को आप ऐसे capital Y one one, Y one two, Y one three, Y two one, Y two two, Y two three, Y three one, Y three two, Y three three, आप इसी को ऐसे लिख लीजिए, है ना, इसी को आप ऐसे लिख लीजिए। तो अब यहाँ पे देखो जो डायगोनल एलिमेंट है, जो डायगोनल एलिमेंट है, जैसे पहला डायगोनल एलिमेंट ये है Y one one plus Y one two plus Y one three. तो देखो पहले बस पे टोटल एडमिटेंस कितना है, टोटल एडमिटेंस की बात कर रहे हैं हम, पहले बस पे टोटल एडमिटेंस कितना है, Y one two, Y one three, Y one one, है ना। तो पहले बस का जो टोटल एडमिटेंस देखेंगे तो Y one one plus Y one two plus Y one three है, है ना। तो ये पहला शंट एडमिट, एडमिटेंस, शंट एलिमेंट आप बोल सकते हो इसको। सेकेंड शंट एलिमेंट क्या है, तो Y two one plus Y two two plus Y two three, Y two one plus Y two two plus Y two three. कहने का मतलब सेकेंड बस पे टोटल एडमिटेंस कितना है, Y two one, Y one two equal to Y two one, है ना, Y two one plus Y two three plus Y two two. Third अगर आप यहाँ पे देखेंगे डायगोनल एलिमेंट तो कितना है, थर्ड डायगोनल एलिमेंट कितना है, तो Y three one plus Y three two plus Y three three. तो थर्ड पे अगर देखेंगे टोटल एडमिटेंस तो Y three one, Y three two, Y three three, है ना। कहने का मतलब जो शंट, जो आपको डायगोनल एलिमेंट दिख रहा है, डायगोनल एलिमेंट क्या है, वैल्यू ऑफ टोटल एडमिटेंस, ठीक है। अगर सेवेंथ डायगोनल एलिमेंट पूछे तो value of total admittance connected at seventh bus, correct है। तो मतलब अगर हम लोग को यहाँ पे डायगोनल एलिमेंट ये हो गया ना, अगर आप इससे कंपेयर करो, इससे कंपेयर करो तो ये डायगोनल एलिमेंट हो गया ना। तो अगर आईथ डायगोनल एलिमेंट, जैसे सेकंड डायगोनल एलिमेंट है तो सेकंड डायगोनल एलिमेंट यहाँ पे क्या है, total admittance connected at bus 2। Third diagonal element क्या है, total admittance connected at bus 3। First diagonal element क्या है, total admittance connected at bus, uh, uh, bus 1, है ना। सिमिलरली अगर आईथ डायगोनल एलिमेंट पूछे हो तो डायगोनल एलिमेंट मतलब Y I I two two three three four four I I, है ना। तो आईथ डायगोनल एलिमेंट क्या होगा, तो आईथ डायगोनल एलिमेंट होगा total admittance, total admittance, total admittance connected, connected at bus I, total admittance connected at bus I हो जाएगा, ठीक है। Y I I is total admittance connected at bus. Diagonal element के बारे में याद रखिएगा आप लोग, है ना, इंपॉर्टेंट होगा, बहुत अच्छा इंपॉर्टेंट चीज है ना, आगे और भी हम लोग देखेंगे इसमें, ठीक है। तो आगे तो बहुत चीज देखेंगे, अभी तो स्टार्ट भी नहीं हुआ है वाई बस एक तरीके से देखें तो। तो Y, Y I I is total admittance connected at bus I. आप लोगों का रिजल्ट आना चाहिए कैसे भी, ठीक है। ऑल दो क्रैश कोर्स है, है ना, तो, अ, लेकिन हम लोग, अ, जो अपना GATE ACADEMY है आप लोगों के लिए चाहे जो भी करना पड़े GATE ACADEMY को कर रही है, है ना। तो उसमें आप लोग का भी साथ चाहिए, आप लोग मेहनत करिए बढ़िया से, ठीक है। जो भी डाउट हो तो आप मेरे से पूछा करो, है ना। जो, अ, टेलीग्राम ग्रुप है मेरा उसको ऐड करो आप, है ना, उस पर ऐड हो जाओ अपने आप, और फिर करते हैं पार्टी करते हैं वहां पे, है ना। तो वाई आई आई ये हो गया, आईथ एलिमेंट मतलब जो आईथ डायगोनल एलिमेंट ये हो गया, ठीक है। Total admittance connected at bus I. देखो फिफ्थ पॉइंट क्या होना चाहिए, यहां से अगर हम लोगों को फिफ्थ पॉइंट चाहिए, यहां से फिफ्थ पॉइंट चाहिए तो फिफ्थ पॉइंट यहां से क्या होना चाहिए, तो फिफ्थ पॉइंट यहां से नोटिस आप करेंगे जो ऑफ डायगोनल एलिमेंट है, जो ऑफ डायगोनल एलिमेंट है, ये सब तो डायगोनल एलिमेंट हो गया, ठीक है, ये, ये सब तो डायगोनल एलिमेंट हो गया, ठीक है। तो डायगोनल एलिमेंट के अलावा जो एलिमेंट है that element will be called off diagonal, ठीक है। तो ऑफ डायगोनल एलिमेंट जैसे वाई वन टू है, तो वाई वन टू यहां पे क्या है, वन और माइनस, ये दिख रहा है ना small y one two, minus, uh, y one two है, स्मॉल वाई वन टू। तो जो, uh, मतलब फर्स्ट रो सेकेंड कॉलम का जो एलिमेंट है, है ना, इसको हम लोग वाई वन टू बोल रहे हैं। तो ये क्या है, minus of Y one two. कहने का मतलब जो ऑफ डायगोनल, जैसे दे-, इसमें देखो वन और टू के बीच में कितना एडमिटेंस आपको दिख रहा है, वाई वन टू, वन और टू के बीच में कितना एडमिटेंस, एडमिटेंस दिख रहा है, वाई वन टू। तो वाई वन टू कैपिटल इस पॉइंट पे अगर देखें तो वन और टू के बीच में जो एडमिटेंस है उसका नेगेटिव वैल्यू आया ना, मतलब ऑफ डायगोनल एलिमेंट जैसे वाई आई के सपोज करो आपको निकालने के लिए बोले, है ना, वाई आई के आपको बोले निकालने के लिए, तो आई और के के बीच में जो भी एडमिटेंस होगा ना उसका नेगेटिव वैल्यू ले लेंगे आप डायरेक्ट, है ना। आई और के के बीच में जो नेगेटिव वैल्यू होगा, मतलब जो एडमिटेंस होगा उसका आप नेगेटिव वैल्यू ले लेंगे, ठीक है। तो ऑफ डायगोनल एलिमेंट जो एडमिटेंस कनेक्टेड होता है ना उसका नेगेटिव वैल्यू होता है, याद रखना इस चीज को, ठीक है। तो off diagonal element Y I K suppose करो ऑफ डायगोनल एलिमेंट है, ठीक है। अगर आई आई है तो diagonal Y one two, Y one three, Y two three देख रहे हो ना, दोनों सेम नहीं है, तो वाई आई के, तो वाई आई के क्या है, negative of admittance, negative of admittance, negative of admittance connected, negative of admittance connected between bus I and bus K, connected between bus I, connected between bus I and bus K, negative of admittance connected between bus I and bus K, ठीक है। तो ऑफ डायगोनल एलिमेंट यही है। अ, वाई थ्री फोर जैसे अगर रहता तो वाई थ्री फोर रहता, ठीक है, तो थ्री और फोर के बीच में जो भी एडमिटेंस होता ना वो उसका नेगेटिव वैल्यू हम लोग वहां पे ले लेते, ठीक है, जैसे कि आप इसमें देख चुके हैं। आप इसमें वाई वन थ्री के, वाई वन थ्री के जगह पे क्या है, वन और थ्री के बीच में जो एडमिटेंस है उसका नेगेटिव वैल्यू है ना। तो इस पे एक एग्जांपल हम लोग को करना चाहिए ना, तो जो भी इतना आप पढ़े हैं तो इसका यूज हो जाएगा, ठीक है। तो एक एग्जांपल हम लोग इस पे देख ले रहे हैं ना, तो उम्मीद है कि आपको ये सब चीज समझ में आ गया है, है ना।
तो अब इस पे एक एग्जांपल देखो, अभी इसमें बहुत चीज है, बहुत कुछ देखेंगे हम लोग, टाइप्स ऑफ क्वेश्चन देखेंगे, ट्रांसफार्मर का केस देखेंगे हम लोग, टैप चेंजिंग ट्रांसफार्मर पूछा जा सकता है गेट वेट में, थोड़ा टफ होता है, लोगों को टफ लगता है, बहुत सारे बुक में वो रहता भी नहीं है, ठीक है, तो वो भी पूछा जा सकता है, तो वो, वो भी हम लोग को देखना है, है ना। तो इतना आपको क्लियर है। तो इस पे एक एग्जाम्पल देखते हैं हम लोग, इस पे एक एग्जाम्पल देखते हैं। एग्जाम्पल सपोज करो ऐसा है, एग्जाम्पल सपोज करिए ऐसा है, एक काम करो यहाँ पे इंडक्टर लेते हैं, यहाँ पे है ना, ये फर्स्ट बस है, ये सेकेंड बस है, ये थर्ड बस है, है ना। तो ये सपोज करो जे टेन है, ये है माइनस जे टेन और ये है जे टेन। तो इसका एडमिटेंस मैट्रिक्स आपको निकालना है, ठीक है। इसका एडमिटेंस मैट्रिक्स आपको पता करना है, व्हाट इज एडमिटेंस मैट्रिक्स, इसका आपको एडमिटेंस मैट्रिक्स देखना है, ठीक है। तो अब इसका एडमिटेंस मैट्रिक्स कितना होगा, तो कैसे करेंगे हम, स्टेप समझिएगा आप लोग, पहले धीरे धीरे करते हैं तो समझ में आएगा आपको, है ना। तो इसका अगर स्टेप देखेंगे तो सबसे पहले देखो क्या समझेंगे आप, स-, सबसे पहले आपको क्या समझना चाहिए, आपको ये समझना चाहिए सबसे पहले कि क्योंकि ये जो है ना थ्री बस सिस्टम है, वन टू थ्री थ्री है, तो इसमें जो साइज होना चाहिए वो कितना होना चाहिए, थ्री रो थ्री कॉलम होना चाहिए, थ्री इंटू थ्री, सबसे पहला पॉइंट। फिर उसके बाद देखें अगर डायगोनल एलिमेंट पहले हम लोग बना लें, ठीक है, तो डायगोनल एलिमेंट हम पहले बना ले रहे हैं, ठीक है। तो पहला डायगोनल एलिमेंट यहां पे क्या होगा, तो डायगोनल एलिमेंट क्या था, total, uh, admittance connected at the that bus. तो अगर पहला डायगोनल एलिमेंट देखेंगे, देखना है तो पहले बस से जितना एडमिटेंस होगा ना कनेक्टेड, वो देखेंगे हम लोग। तो अब सबसे पहले आपको ये नोटिस करना है कि ये इंपिडेंस है या एडमिटेंस है, ये इंपिडेंस है या एडमिटेंस है, आपको ये नोटिस करना है। तो अगर इंडक्टर है तो ये क्या है, जे ओमेगा एल है, तो मतलब यहाँ पे जे टेन है, ये तो ओम में है ना, जे के साथ प्लस जे के साथ आएगा तो ओम में रहेगा ना। तो एडमिटेंस में करने के लिए हम लोग को क्या करना पड़ेगा, वन करना पड़ेगा, minus J zero point one, sorry minus J zero point one, तो माइनस जे जीरो पॉइंट वन यहाँ पे रहेगा। और ये भी जैसे कैपेसिटर है, अगर सपोज करो कैपेसिटर है तो one by J omega C होता है ना, तो मतलब माइनस जे एक्स सी होता है। तो अगर इसको एडमिटेंस में करना पड़ेगा तो one by minus J X C करेंगे तो प्लस जे के साथ जो रहेगा तो कैपेसिटर का एडमिटेंस रहेगा, करेक्ट है। तो यहाँ पे माइनस के साथ है तो अगर एडमिटेंस करना होगा तो जे जीरो पॉइंट वन करेंगे और ये यहाँ पे माइनस जे जीरो पॉइंट वन होगा, है ना, एडमिटेंस इसका इंडक्टर का। तो अब यहां पे देखिए फर्स्ट बस से टोटल एडमिटेंस कितना कनेक्टेड है, एक ही तो कनेक्टेड है ना, तो माइनस जे जीरो पॉइंट वन, तो पहला माइनस जे जीरो पॉइंट वन।
फिर सेकेंड अगर हम लोग देखेंगे diagonal element, second diagonal element अगर हम लोग को देखना होगा तो सेकेंड से टोटल एडमिटेंस कितना कनेक्टेड है, तो सेकेंड से टोटल एडमिटेंस देखेंगे तो J zero point one minus J zero point one और माइनस जे जीरो पॉइंट वन, तो ये कितना रहेगा माइनस जे जीरो पॉइंट वन, ये भी माइनस जे जीरो पॉइंट वन है ना एडमिटेंस। फिर उसके बाद थ्री से देखें तो टोटल एडमिटेंस कितना कनेक्टेड है, तो जे जीरो पॉइंट वन, तो थर्ड से कितना एडमिटेंस कनेक्टेड है, तो जे जीरो पॉइंट वन, थर्ड से जे जीरो पॉइंट वन कनेक्टेड है। इतना समझ में आ गया। अब off diagonal element, diagonal element तो बस सिंपल सा एक बस पे जितना एडमिटेंस कनेक्टेड है डायरेक्ट ऐड कर दो, ठीक है। फिर उसके बाद देखिए यहाँ पे तो off diagonal element Y one two क्या होना चाहिए, यहाँ पे जो पॉइंट आएगा वाई वन टू वो क्या रहेगा, तो वन और टू के बीच में जो एडमिटेंस है उसका नेगेटिव वैल्यू, तो माइनस जे जीरो पॉइंट वन है तो ये कितना रहना चाहिए जे जीरो पॉइंट वन। फिर उसके बाद वाई वन से थ्री तक देखें तो टोटल एडमिटेंस आपको कनेक्टेड कोई दिख रहा है, नहीं दिख रहा है ना, डायरेक्ट कनेक्शन चाहिए, जैसे वन से टू के बीच में डायरेक्ट कनेक्शन है ना वैसे ही डायरेक्ट कनेक्शन चाहिए। तो वाई से वन से थ्री के बीच में तो कोई कनेक्शन आपको नहीं दिख रहा है, ठीक है, यहां से वन से थ्री तक तो आपको कोई कनेक्शन यहां पे नहीं दिख रहा है, ठीक है, तो कोई कनेक्शन नहीं दिख रहा है तो इसका मतलब इंपिडेंस इंफिनिटी होगा, तो इंपिडेंस इंफिनिटी मतलब एडमिटेंस जीरो, तो ये यहां पे डायरेक्ट जीरो लिख लेंगे हम लोग, समझ रहे हैं मेरी बात आप लोग, यहां पे जीरो लिख लेंगे। सिमिलरली टू, जैसे ये समझ में आ गया होगा आपको, है ना, तो अब इस पॉइंट पे क्या आएगा, तो इस पॉइंट पे क्या आना चाहिए, टू, ये वाई टू वन होगा ना, वाई टू वन होना चाहिए ना, कैपिटल वाई टू वन, ये जो मेन मैट्रिक्स इस टाइप का, Y one one, Y one two, Y one three, Y two one, Y two two, Y two three, Y three one, Y three two, Y three three, है ना, ऐसा। तो अब टू वाई टू वन की जगह पे क्या होना चाहिए, तो टू से वन के बीच में जो एडमिटेंस है उसका नेगेटिव वैल्यू, तो माइनस जे जीरो पॉइंट वन है ना, तो ये कितना रहेगा जे जीरो पॉइंट वन। फिर उसके बाद, अ, two one, two two, Y two three कितना होना चाहिए, तो टू से थ्री के बीच में कितना एडमिटेंस है जे जीरो पॉइंट वन, तो ये कितना होना चाहिए minus J zero point one, direct मतलब माइनस कर देना है। टू से थ्री के बीच में जे जीरो पॉइंट वन है तो वाई टू थ्री के जगह पे वहां पे माइनस जे जीरो पॉइंट वन हो जाएगा। सिमिलरली यहां पे अगर देखिए थ्री वन तो जीरो था, थ्री से वन के बीच में तो डायरेक्ट कनेक्शन नहीं है तो जीरो, थ्री टू कितना होगा, थ्री से टू जे जीरो पॉइंट वन तो माइनस जे जीरो पॉइंट वन। तो देखो आप ये सिमेट्रिक भी आया है कि नहीं, और फिर आप कुछ भी कैलकुलेट कर लो सबसे, जैसे अब देखो थर्ड में सारे एलिमेंट को अगर आप ऐड करेंगे, थर्ड में अगर सारे एलिमेंट को ऐड करेंगे तो थर्ड में सारे एलिमेंट को ऐड करने पे कितना होगा, J zero point one minus J zero point one, zero admittance, ठीक है। तो थर्ड पे कोई शंट में थोड़ी ना कनेक्टेड है, तो जो सारे एलिमेंट को ऐड करने पे, किसी रो के सारे एलिमेंट को ऐड करने पे Value of shunt admittance at that point आता था, एट दैट बस आता था, तो यहाँ पे टोटल ऐड करेंगे तो जीरो आ रहा है, तो थर्ड बस पे कितना है, जीरो है। सिमिलरली फर्स्ट में ऐड करेंगे तो भी जीरो आएगा, तो फर्स्ट पे टोटल शंट एडमिटेंस कितना है, जीरो है। सेकेंड बस पे टोटल ऐड करेंगे तो माइनस जे जीरो पॉइंट वन है, तो सेकेंड बस पे टोटल एडमिटेंस शंट, शंट में कनेक्टेड कितना है, माइनस जे जीरो पॉइंट वन है ना। तो समझ रहे हो ये चीज। तो एक एक चीज को आपको नोटिस करना है, अच्छे से पढ़ना है, और इसी सबसे जो है ना क्वेश्चन आपका सॉल्व होगा, करेक्ट है। तो अब देखो यहाँ पे आगे देखते हैं, अभी और भी बहुत चीज बाकी है इसमें, है ना। तो देखो यहाँ पे, अच्छा ये समझ में आ गया ना, जो वन से थ्री तक जो है ना डायरेक्ट कनेक्शन नहीं है तो जीरो क्यों एडमिटेंस आ रहा है। तो आप देखो ये दूसरे तरीके से और भी हम समझा दे रहे हैं आपको, जो इसको आप कैसे लिख सकते हैं। ये वन है, एक मिनट, ये वन है, ये टू है, ये थ्री है। तो वन से टू, वन से टू का कनेक्शन आपको दिख रहा है, है ना, टू से थ्री का कनेक्शन दिख रहा है, लेकिन वन से थ्री का तो कनेक्शन नहीं दिख रहा है आपको। तो यहाँ पे देखो, तो ये जो है एडमिटेंस, यहाँ जो इंपिडेंस वो तो इन्फिनिटी है, वन से थ्री तक तो कनेक्शन है नहीं, तो इंपिडेंस यहाँ पे इन्फिनिटी है, तो इंपिडेंस इन्फिनिटी है, तो एडमिटेंस वन से थ्री के बीच में कितना रहेगा, जीरो। तो इसलिए हम लोग यहाँ पे जीरो कर दिए, ठीक है। तो इतना आपको समझ में आ गया है। और भी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट होता है इसमें, तो वो भी हम लोग को देखना बहुत जरूरी है, ठीक है। जैसे कि आप इस पे और भी क्वेश्चन करना है, बहुत सारा क्वेश्चन करेंगे हम लोग, अच्छा अच्छा क्वेश्चन करेंगे इस पे, ठीक है। वाई बस मैट्रिक्स जो होता है ना, वो जो क्या बोलते हैं उसको, स्पार्स मैट्रिक्स, ठीक है। वाई बस स्पार्स क्यों होता है? स्पार्स मतलब खाली खाली फैला हुआ मैट्रिक्स क्यों होता है? वाई बस का यूज हम लोग लोड फ्लो में क्यों करते हैं? तो ये सब रीजन आपको समझ में आएगा, ठीक है। अभी हम लोग देखते हैं वाई बस मैट्रिक्स ऑफ, जैसे एक एग्जांपल देखो, एग्जांपल देखो, एग्जांपल से समझना आप लोग, ठीक है। एग्जांपल देखिए आप, क्वेश्चन है, सपोज करो ऐसा हमारे पास वाई बस क्वेश्चन में गिवन है, पहले वाई बस ऐसे दिया हुआ है, J zero point two minus J zero point one और जे जीरो पॉइंट वन ऐसा है करके, ठीक है, minus J zero point one J two और फिर ये J zero point two, correct है, J zero point one J zero point two J four ऐसा करके, ठीक है, ये है। उसके बाद है if a shunt admittance, shunt admittance at bus three, shunt admittance of value, एक मिनट रुको, shunt admittance of value suppose करो J one is added at bus three, added at bus three, ठीक है, shunt admittance of value J one is added, added at bus three. तो अब उस केस में वाई बस न्यू कितना रहेगा, वाई बस अब न्यू क्या हो जाएगा, ठीक है, वाई बस न्यू क्या होगा। सिंपल ही क्वेश्चन है, टफ नहीं है, बहुत सिंपल क्वेश्चन है। देखो कैसे करते हैं हम लोग, ठीक है। देखिए यहाँ पे थ्री बस सिस्टम है, है कि नहीं? थ्री बस सिस्टम है तो आप क्या होगा, थ्री बस सिस्टम है तो थ्री इंटू थ्री का मैट्रिक्स होना चाहिए। थ्री बस सिस्टम है तो थ्री इंटू थ्री का मैट्रिक्स होना चाहिए, तो वन टू थ्री, ठीक है। हम लोगों को अगर शंट एडमिटेंस कैलकुलेट करना होता तो कैसे करेंगे शंट एडमिटेंस? जैसे फर्स्ट बस पे हमको शंट एडमिटेंस कैलकुलेट करना है तो टोटल जो एलिमेंट है उसको ऐड कर देंगे हम लोग, ठीक है। तो फर्स्ट बस पे कितना हो जाएगा, कितना हो जाएगा, ये जे जीरो पॉइंट टू ही रहेगा ना, तो इस पे जो एडमिटेंस रहेगा वो जे जीरो पॉइंट टू रहेगा, शंट एडमिटेंस जे जीरो पॉइंट टू रहेगा। सिमिलरली सेकेंड पे अगर शंट एडमिटेंस हम लोग देखें तो, आ, कितना रहेगा, जे टू पॉइंट वन। शंट पे, सेकंड पे जे टू पॉइंट वन रहेगा, सारे को ऐड करना है हम लोग, है ना। तो माइनस जे जीरो पॉइंट वन और प्लस जे जीरो पॉइंट टू, तो जे जीरो पॉइंट वन हो गया, और जे टू तो जे टू पॉइंट वन हो गया, है कि नहीं। फिर थर्ड पे हम लोग देखेंगे तो कितना रहेगा, जे थर्ड पे कितना रहेगा, जे जी मतलब जे फोर पॉइंट थ्री रहेगा, है ना, जे फोर पॉइंट थ्री थ्री रहेगा, करेक्ट है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। फिर उसकी ये शंट एडमिटेंस आ गया हमारे पास। अब देखो हम मतलब ये क्वेश्चन हम पता है क्यों दिए, ये इसलिए दिए ताकि आप वाई बस गिवन है उससे आप नेटवर्क बना लो, है ना। तो आईईएस में इस टाइप का क्वेश्चन पूछता है सब्जेक्टिव में, है ना। तो अब अगर देखें वाई वन टू क्या होगा, वाई वन टू क्या होगा, तो वाई वन टू कुछ नहीं है, वन टू ये एलिमेंट है, तो जो इसके बीच का एडमिटेंस होगा उसका नेगेटिव वैल्यू होगा ये यहाँ पे, है ना। तो ये कितना रहना चाहिए, ये कितना क्या रहेगा, ये ये रहेगा J zero point one, similar negative हो जाएगा, ठीक है। सिमिलरली वाई वन थ्री कितना है, तो जे जीरो पॉइंट वन है, तो नेगेटिव वैल्यू होगा, तो ये एडमिटेंस यहां से कितना कितना जाएगा, minus J zero point one, है कि नहीं, उल्टा हो जाएगा ना। सिमिलरली वाई टू थ्री हम लोग को कैलकुलेट करना है, तो वाई टू थ्री यहां पे आ जाएगा ना जे जीरो पॉइंट टू, तो जे जीरो पॉइंट टू है, तो जे जीरो पॉइंट टू है तो उसका नेगेटिव वैल्यू तो माइनस जे जीरो पॉइंट टू, तो ये यहां पे आ जाएगा माइनस जे जीरो पॉइंट टू, है ना, ऐसा आ जाएगा हमारे पास सिस्टम ऐसा है, ये हो गया, ठीक है। अब अगर आपसे पूछे इस क्वेश्चन में क्या कर रहा है कि if a shunt admittance of value J one is added at bus three, J one is added at bus three, है ना, तो J one is added at bus three, अगर बस थ्री पे एक एडमिटेंस ऐड, ऐड कर दें जिसका वैल्यू जे वन है, तो ये अब यहाँ पे कितना रहेगा, जे वन वैल्यू का एक एडमिटेंस हम लोग यहाँ पे ऐड कर दें, ठीक है। शंट एडमिटेंस बोल रहा है ना, shunt admittance of value J one is added, तो वाई बस न्यू कितना रहेगा, तो बस कुछ नहीं है यहाँ पे टोटल एडमिटेंस अब यहाँ पे कितना होगा, एडमिटेंस पैरेलल में है तो डायरेक्ट ऐड ही हो जाएगा ना, पैरेलल में है तो डायरेक्ट ऐड हो जाएगा। तो अब यहाँ पे कितना होना चाहिए, ये यहाँ पे कितना होना चाहिए, अब वाई बस अगर देखें तो ये यहाँ पे कितना होना चाहिए, डायरेक्ट जे फाइव पॉइंट थ्री हो जाएगा, है ना। तो ये बस जो है कुछ इस टाइप का बन गया, ठीक है, ये बस कुछ इस टाइप का बन गया। ये जे जीरो पॉइंट वन है, माइनस जे जीरो पॉइंट टू है, ये क्या है माइनस जे जीरो पॉइंट वन है, है ना। ये यहाँ पे एडमिटेंस कितना है, ये शंट एडमिटेंस है जे जीरो पॉइंट टू, ये क्या है यहाँ पे शंट एडमिटेंस जे टू पॉइंट वन, और ये यहाँ पे क्या है शंट एडमिटेंस जे फाइव पॉइंट थ्री, है कि नहीं, ऐसा हो गया। बस कुछ नहीं, अब वाई बस बना लेना आपको, है ना। तो अब इसमें देखो कौन कौन सा एलिमेंट यहाँ पे चेंज होगा, ठीक है, यहाँ पे कौन कौन सा एलिमेंट चेंज होगा। तो जब शंट में आप यहाँ पे कैलकुलेट कर रहे हैं ना, तो शंट में कैलकुलेट करें तो यहाँ पे कौन कौन से शंट में जब ऐड कर रहे हैं तो यहाँ पे कौन कौन सा एलिमेंट चेंज होगा इस बस से। अब देखो तो हम आपको बता रहे हैं क्या क्या चेंज होना चाहिए। वन और टू के बीच में जो है वो तो उतना ही है, है ना। वन और टू के बीच में जो है सो उतना ही है। वन और थ्री के बीच में जो जितना है वो तो उतना ही है। वन और थ्री वाला चीज तो नहीं चेंज हुआ ना। फिर टू और थ्री के बीच में जितना है वो उतना ही है, है कि नहीं। फिर उसके बाद फर्स्ट बस पे जो एडमिटेंस है वो उतना ही है, सेकेंड बस पे जो शंट एडमिटेंस है वो उतना ही है, सब कुछ तो उतना है, सारा कुछ तो उतना ही है। तो क्या चेंज होना चाहिए, जब शंट में आप यहाँ पे कैलकुलेट करेंगे, ऐड करेंगे, तो बस यहाँ पे जो डायगोनल थर्ड एलिमेंट है वो चेंज हो जाएगा, ठीक है। बस वाई थ्री थ्री यहाँ पे चेंज हो जाएगा, वाई थ्री थ्री यहाँ पे चेंज हो जाएगा, ठीक है, समझ रहे हो मेरी बात। बस Y three three shunt admittance ये चेंज हो जाएगा क्योंकि बाकी सब तो सेम ही है ना, है ना। तो ये सब इस टाइप का क्वेश्चन पूछता है, ये इंपॉर्टेंट होता है इस सब टाइप का क्वेश्चन, है ना। और ये समझना, और आप भी देखो ये सब जो है ना खुद भी सोचना, हो सकता है कि जैसे हम बोले तो मेरे से कुछ मिस्टेक हो जाए तो खुद भी आप सोचोगे कि क्या सही में वाई थ्री थ्री न्यू ही चेंज हो रहा है या क्या वाई थ्री टू भी चेंज होगा, क्या थ्री टू भी चेंज होगा क्या, तो इस बात पे खुद भी सोचोगे आप, है ना। तो ऐसे आप लोग सोचेंगे ना तो आपको अच्छा लगेगा पढ़ने में, है ना। तो अब एक चीज हम आपको बता रहे हैं, ये क्वेश्चन हो गया, और भी डिफरेंट टाइप का क्वेश्चन देखना हम लोगों को, है ना। पहले एक कॉन्सेप्ट की वाई बस स्पार्स मैट्रिक्स कैसे होता है, ठीक है, ये देख लीजिए। और वाई बस का यूज हम लोग लोड फ्लो में क्यों करते हैं उसका रीजन अभी बता, मतलब, अ, समझ में आ जाएगा। तो ये लिखेंगे why, why, Y bus is used in load flow analysis, load flow. तो इसके लिए हम एक क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन से आपको कॉन्सेप्ट समझ में आ जाएगा, ठीक है, क्वेश्चन से आपको कॉन्सेप्ट समझ में आ जाएगा, ठीक है। देखिए आप सपोज करो ये क्वेश्चन है, हम लोग बेसिकली स्पार्सिटी निकाल रहे हैं। स्पार्सिटी, स्पार्स मैट्रिक्स होता है वह बस, है ना। स्पार्स मतलब खाली खाली मैट्रिक्स, ज्यादा एलिमेंट उसमें जीरो ही रहेगा। कैसे, अभी समझ में आ जाएगा आपको, ठीक है। तो देखो आप यहाँ पे आप ऐसे समझिए कि ये पहला बस है, ये दूसरा बस है, ये तीसरा बस है, ऐसे करके ये नाइनटी नाइन्थ बस है, ये हंड्रेड बस है, ठीक है। तो हम लोगों को ये देखना है कि खाली खाली बस होता है, ठीक है, स्पार्स मैट्रिक्स होता है। तो इसमें हम लोगों को नंबर ऑफ जीरो एलिमेंट देखना है, number of non zero element देखना है, और इससे आपको बहुत कॉन्सेप्ट समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो देखो आप, अगर इसका हम लोग वाई बस बनाना चाहें, वाई बस अगर बनाना चाहे, सपोज करो शंट में लगा हुआ है कुछ कुछ हर जगह, शंट में लगा हुआ है ऐसे करके, ठीक है, शंट में भी लगा हुआ है। तो ये सिस्टम है हंड्रेड, हंड्रेड बस सिस्टम है, इसका वाई बस देखते हैं हम लोग। बेसिकली हमको यहाँ पे जैसा कि बताया हम लोग को स्पार्सिटी देखना है, यहाँ पे जो खाली खाली मैट्रिक्स है, ज्यादा एलिमेंट जीरो है या कम एलिमेंट जीरो है, लोड फ्लो में क्यों इसका यूज करते हैं वाई बस का, उस सब का रीजन, सबका कॉन्सेप्ट अभी आपको समझ में आ जाएगा। तो देखो आप यहाँ पे ये जो है ना, ये देखो क्योंकि, अ, हंड्रेड बस सिस्टम है तो, अ, साइज ऑफ वाई बस कितना होना चाहिए, हंड्रेड इंटू हंड्रेड है ना, size of Y bus hundred into hundred होना चाहिए, ठीक है। अब देखो तो टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट अगर आप इसमें देखेंगे तो इस मैट्रिक्स में कितना होना चाहिए, टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट अगर हम लोग देखें, number, total number of elements अगर हम लोग देखें तो ये यहाँ पे कितना होना चाहिए, टेन थाउजेंड, ठीक है, टेन थाउजेंड ही होगा ना, हंड्रेड इंटू हंड्रेड, हाँ चार जीरो, टेन थाउजेंड हो गया, करेक्ट है। अब देखो यहाँ पे स्टार्ट करते हैं वाई बस बनाना, तो इसमें क्या होना चाहिए, कुछ वाई वन वन होगा पहले पे, जो जितना टोटल एडमिट मतलब जो है ना, टोटल एडमिटेंस जो कनेक्टेड है पहले पे डायगोनल एलिमेंट होगा, क्योंकि वन से टू के बीच में कुछ एडमिटेंस होगा, डायरेक्ट कनेक्शन है। वन से थ्री के बीच में डायरेक्ट कनेक्शन नहीं है, वन से फोर के बीच में डायरेक्ट कनेक्शन नहीं है, ऐसे वन से हंड्रेड के बीच में डायरेक्ट कनेक्शन नहीं है। समझ रहे हो मेरी बात? तो यहाँ पे अगर देखें तो यहाँ पे number of non zero element अगर देखें आप, non zero element, number of non zero element, number of non zero element यहाँ पे है ना, यहाँ पे number of non zero element यहाँ पे लिखते जाना, तो यहाँ पे कितना है two, number of non zero element is two. Similarly इस केस में अगर हम लोग देखें, इस केस में अगर आप देखेंगे टू में, तो ये कितना होना चाहिए, टू से वन के बीच में कनेक्शन है, वाई टू टू कुछ होगा, और टू से थ्री के बीच में भी कुछ है, है ना, टू से थ्री के बीच में क्या है, कुछ है, मतलब एडमिटेंस है, ठीक है। और Y two three, Y two four, two से फोर के बीच में डायरेक्ट तो कोई कनेक्शन है नहीं, तो जीरो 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 ऐसे, तो number of non zero element यहाँ पे कितना रहेगा, number of non zero element यहाँ पे रहेगा three, number of non zero element यहाँ पे रहेगा थ्री। सिमिलरली अब देखो जैसा वन है वैसा हंड्रेड है, और जैसा टू है वैसा नाइनटी नाइन्थ है, टू के भी दोनों साइड है और नाइनटी नाइन्थ के भी दोनों साइड है, तो number of non zero element up to ninety ninth कितना रहेगा, अब थ्री ही रहेगा, है कि नहीं। जैसे फोर्थ में भी दोनों साइड है, फिफ्थ में भी दोनों साइड है, और हंड्रेड पे क्या हो जाएगा, number of non zero element two हो जाएगा, है ना। हंड्रेड पे number of non zero element two हो जाएगा, क्योंकि हंड्रेड के एक ही साइड है ना, ऐसा वन ही के जैसा है ना, थोड़ा सिंपल हम रख रहे रख रहे हैं, है ना। तो टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट आप देख रहे हो कितना है, टेन थाउजेंड।
Number of non zero element अगर हम लोग यहाँ पे देखें तो number of non zero element अगर आप देखेंगे इस वाई बस मैट्रिक्स में तो number of non zero elements कितना होना चाहिए, number of non zero elements यहाँ पे कितना होना चाहिए, तो number of non zero elements is four plus ninety eight into three होना चाहिए, यही होगा ना, four plus ninety eight into three. थोड़ा सा हमको कैलकुलेटर का इसमें यूज करना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ पे कितना होगा, ninety eight into three plus क्या है फोर, तो two ninety eight number of non zero element हो गया है ना, two ninety eight number of non zero element हो गया, ठीक है। मतलब टोटल एलिमेंट कितना था टेन थाउजेंड, ठीक है, टोटल एलिमेंट था, था टेन थाउजेंड और उसमें से two ninety eight element non zero है, तो इसका मतलब नंबर ऑफ जीरो एलिमेंट इस मैट्रिक्स में कितना होगा, इस देखो ज्यादा तो आपको जीरो एलिमेंट ही दिखेगा ना, पूरा बना लोगे तो, तो नंबर ऑफ जीरो एलिमेंट अगर इस मैट्रिक्स में देखें, नंबर ऑफ जीरो एलिमेंट अगर इस मैट्रिक्स में देखें हम लोग, नंबर ऑफ जीरो एलिमेंट इस मैट्रिक्स में देखें तो नंबर ऑफ जीरो एलिमेंट यहाँ पे कितना रहेगा, ten thousand minus two ninety eight, तो ये कितना रहेगा nine seven zero two, nine seven zero two element यहाँ पे कितना रहेगा, जीरो रहेगा, है कि नहीं। तो मतलब इतना एलिमेंट जीरो है, out of ten thousand element, uh, ninety seven hundred two element zero है, मतलब परसेंटेज, इसी को हम लोग बोलते हैं स्पार्सिटी। देखो दस हजार हमारे पास ये है पॉइंट, उसमें से नौ हजार सात सौ दो पॉइंट खाली है, है ना। तो जो मैट्रिक्स को अगर कंप्यूटर में फीड करना होगा हमको, तो जो खाली है उस पर तो कुछ नहीं देना पड़ेगा, है ना। तो मतलब टू नाइंटी एट ही प्लेस पे हमको ये पॉइंट रखना होगा, मतलब स्पेस रिक्वायर्ड इन मैट्रिक्स, मतलब स्पेस रिक्वायर्ड जो कंप्यूटर में होगा वो तो कम ही रहेगा। दस हजार है, है ना, उसमें से बस दो नाइंटी, टू नाइंटी एट को आपको प्लेस करना है, मतलब स्पेस रिक्वायर्ड जो होगा कंप्यूटर में टू फीड वाई बस वो तो कम ही होगा, है ना। और जब स्पेस कम यूज किया कंप्यूटर का तो इसका मतलब इसका एनालिसिस फास्ट हो जाएगा ना। आपके मोबाइल का पूरा मूवी भर दो, मोबाइल में जितना स्पेस है सब में मूवी भर दो, है ना, गेम भर दो, पबजी तो अब बैन हो गया, कोई अच्छा गेम, अ, आप उसको, अ, उसमें भर दो, ठीक है, तो वो थोड़ा स्लो हो जाता है, ठीक है, मोबाइल का जो ऑपरेशन है या कंप्यूटर वो स्लो हो जाएगा थोड़ा सा, है ना। लेकिन जितना ही खाली रहेगा उतना ही फास्ट होगा ना, उतना ही फास्ट कैलकुलेशन होगा, उतना ही फास्ट डाटा को रिट्रीव कर सकते हो आप, है ना। तो इसका मतलब क्योंकि वाई बस में ज्यादातर एलिमेंट यहाँ पे जीरो ही है, इसीलिए इसको हम लोग स्पार्स मैट्रिक्स बोलते हैं, खाली खाली मैट्रिक्स होता है ये, sparse, sparse, S P A R S H, sparse matrix, ठीक है। और ये यहाँ पे पूरा जीरो जीरो होगा, यहाँ पे हम स्पार्स लिख दिए, ठीक है, ये स्पार्स मैट्रिक्स होगा वाई बस, करेक्ट है। और due to this sparsity memory required, uh, to feed Y bus into computer is very less, है कि नहीं। तो इसीलिए ऑपरेशन जल्दी हम लोग कर सकते हैं, जल्दी एनालिसिस कर सकते हैं, तो इसीलिए वाई बस का यूज किया जाता है लोड फ्लो एनालिसिस में, ताकि कैलकुलेशन जल्दी हम लोग कर सकें। याद रखना ये चीज है ना। अब यहाँ पे देखो नंबर ऑफ जीरो एलिमेंट इतना हो गया, तो एक होता है परसेंटेज स्पार्सिटी, परसेंटेज स्पार्सिटी, ठीक है, परसेंटेज स्पार्सिटी, परसेंटेज स्पार्सिटी ये क्या होता है देखते हैं अभी हम लोग, ये सब क्वेश्चन पूछता है आप लोगों से। परसेंटेज स्पार्सिटी, परसेंटेज स्पार्स मतलब स्पार्स होता है, S P A R S E होता है, यही होता है या एस एच होता है, देख लेना आप लोग, है ना। परसेंटेज स्पार्सिटी, तो परसेंटेज स्पार्सिटी क्या है? Number of zero element, number of zero element divided by total number of element, total number of element into hundred, ठीक है, इंटू हंड्रेड, तो ये परसेंटेज स्पार्सिटी हो जाएगा ना, number of zero element divided by total number of element into hundred, तो ये स्पार्सिटी हो जाएगा, ठीक है। तो अगर हम लोग यहाँ पे परसेंटेज स्पार्सिटी देखें, अब अगर यहाँ पे हम लोग परसेंटेज स्पार्सिटी देखें तो परसेंटेज स्पार्सिटी यहाँ पे कितना होगा, नाइन सेवन जीरो टू, तो जीरो एलिमेंट है, है कि नहीं, divided by total number of element कितना है, टेन थाउजेंड इंटू हंड्रेड करेंगे हम लोग, है ना, तो ninety seven point zero two percent जगह खाली है हमारे मैट्रिक्स का, ठीक है। तो इतना जगह खाली है तो मेमोरी रिक्वायरमेंट जो होगा कंप्यूटर में ये बहुत ही कम होगा, और इसीलिए वाई बस का यूज हम लोग करते हैं कहां पे, तो लोड फ्लो एनालिसिस में। उम्मीद है कि आपको क्लियर है चीज ये, ठीक है। इसको हम लोग परसेंटेज एक्स से रिप्रेजेंट करते हैं, इसको हम लोग परसेंटेज एक्स से रिप्रेजेंट करते हैं, परसेंटेज एक्स से रिप्रेजेंट करते हैं। अब हम आपको एक चीज यहाँ पे डायरेक्ट ही बताना चाह रहे हैं, डायरेक्ट ही यहाँ पे बताना चाह रहे हैं। अब जैसे एक एग्जांपल से हम आपको बता रहे हैं, ठीक है। जैसे देखो हमारे पास ये था, इस टाइप का मैट्रिक्स है, करेक्ट है, इस टाइप का मैट्रिक्स है, तो वन टू थ्री, तो इसमें जो होगा इसका जो वाई बस बनाएंगे तो इसमें थ्री इंटू थ्री एलिमेंट बनना चाहिए, तो सारे के जगह पे सारा कोई भी नॉन जीरो एलिमेंट नहीं है यहाँ पे, है ना। सारा जैसे यहाँ पे कितना रहेगा, Y one one, Y one one है, यहाँ पे वाई वन टू है, यहाँ पे वाई वन थ्री है, सिमिलरली वाई टू वन है, वाई टू टू है, यहाँ पे वाई टू थ्री है, यहाँ पे Y three three one, Y three two और ये यहाँ पे वाई थ्री थ्री। यहाँ पे कोई एलिमेंट जीरो नहीं है इस केस में। नंबर ऑफ ट्रांसमिशन लाइन यहाँ पे कितना है, थ्री है, वन टू थ्री, करेक्ट है। अब अगर मान लो ऐसा कर दें हम लोग, अब अगर हम लोग ऐसा कर दें, ये ऐसा कर दें, तो ये यहाँ पे क्या, ऐसा तो क्वेश्चन देखे भी हैं, उसमें ये एलिमेंट और ये एलिमेंट जीरो हो जाता था, ठीक है, ये तो हम लोग देखे भी हैं। तो इसका जो वाई बस बना Y one one, Y one two zero, Y two one, Y two two, नहीं हाँ ऐसे था ना, याद होगा ना आप लोगों को, Y one one, Y one two zero, फिर उसके बाद ये जीरो था, एक मिनट, ये Y two one, Y two two और फिर सपोज करो वाई टू थ्री, ये यहाँ पे जीरो, वाई थ्री टू और वाई थ्री थ्री, ऐसा था, है ना, ऐसा था। तो अब देखो जैसी number of, uh, zero element increase हुआ तो नंबर ऑफ ट्रांसमिशन लाइन यहाँ पे कम हुआ, ये तीन है ना, ती-, अ, यहाँ पे तीन ट्रांसमिशन लाइन था, यहाँ पे जीरो, यहाँ पे कोई जीरो एलिमेंट नहीं, यहाँ पे तीन ट्रांसमिशन लाइन है, यहाँ पे दो ट्रांसमिशन लाइन है, ठीक है। यहाँ पे कोई जीरो एलिमेंट नहीं है, मतलब स्पार्सिटी यहाँ पे जीरो है और यहाँ पे जीरो एलिमेंट है, तो मतलब जीरो, अ, जीरो एलिमेंट दो है, तो यहाँ पे स्पार्सिटी इंक्रीज हुआ, है ना। तो स्पार्सिटी जब यहाँ पे इंक्रीज हुआ तो नंबर ऑफ ट्रांसमिशन लाइन कम हुआ, है ना। तो जब भी स्पार्सिटी इंक्रीज करेगा तो नंबर ऑफ ट्रांसमिशन लाइन कम होगा, ठीक है। जब भी स्पार्सिटी इंक्रीज करेगा, जब भी स्पार्सिटी इंक्रीज करेगा तो नंबर ऑफ ट्रांसमिशन लाइन कम होगा। स्पार्सिटी इंक्रीज करेगा तो नंबर ऑफ ट्रांसमिशन लाइन कम होगा, करेक्ट है। तो इसका एक फॉर्मूला है, डायरेक्ट हम उतना डेरिवेशन में नहीं जाएँगे, फॉर्मूला याद रखिएगा। Number of transmission line is equal to, number of transmission line is equal to N square one minus X minus N divided by two, है ना। इस पे क्वेश्चन भी पूछा हुआ है। Number of transmission line N square one minus X minus N divided by two, जहाँ पे एन क्या है, नंबर ऑफ बसेस, ठीक है, नंबर ऑफ बसेस। एक्स क्या है, फ्रैक्शनल स्पार्सिटी, परसेंटेज अभी तक देखे ना, फ्रैक्शनल स्पार्सिटी, तो क्योंकि वन में से हम लोग को माइनस करना है ना, वन में से माइनस करना है तो वन से कम ही होना चाहिए ना एक्स, इसलिए फ्रैक्शनल स्पार्सिटी, करेक्ट है। तो ये समझ में आ गया, गेट का क्वेश्चन आप लोग करिएगा। हम लोग नेक्स्ट क्लास में क्या करेंगे, ट्रांसफार्मर का, टैप चेंजिंग ट्रांसफार्मर का हुआ है बस, लोगों को बहुत डर लगता है, बहुत इंपॉर्टेंट है वो, है ना, वो हम आपको बताएँगे और क्वेश्चन करेंगे कुछ और फिर जेड बस बताएँगे, है ना। अ, fault analysis using Z bus भी देखना है हम लोगों को। तो उम्मीद है आप लोग को ये चीज समझ में आ गया, सब कुछ आप लोग याद रखना, एक एक चीज, ये सब कॉन्सेप्ट याद रखिएगा आप लोग, है ना। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में, थैंक यू।